माने लेखक श्री ब्रज श्रीवास्तव की कहानी, तुम्हें क्या मतलब? स्वर है दिव्या का। तीन दिन से इंदु भाभी की याद आ रही है। मैं हिमाचल के पहाड़ी क्षेत्र में घूम रहा हूँ। इंदु भाभी को देखे हुए ही बीस साल हो गए। लंबी पतली नाक, इकहरी देह, अपनेपन से भरी चंडीगढ़ी और हिमाचली बोली। इन वर्षों में मुझे नामुमकिन हो गया था, पर आज मुझे लगता है कि वो मिल ही जाएँगी, क्योंकि वो हिमाचल में ही जो रहती हैं और मैं अभी चार दिन की यात्रा पर हूँ और यहाँ यात्रा के दौरान जिस जिस कस्बे में जाता हूँ, सलवार कुर्ता पहने गोरी और सौम्य हर स्त्री को देखकर ऐसा लगता है कि कहीं ये इंदु भाभी तो नहीं। लेकिन इतना आसान कहाँ, किसी बिछड़े का मिलना। हाँ, वो बिछड़ ही तो गई थी बीस साल पहले। एक रात अचानक वो अपने दोनों बच्चों को संग में लेकर ट्रेन में बैठकर शहर छोड़ गई थी। पता नहीं क्या मजबूरी रही थी कि उन्हें अपने ऊपर ये जुल्म करना पड़ा। क्या गुजरी होगी नेहू और शेखू पर, जो पिता से अलग हो गए थे, दादाजी से हमेशा के लिए जुदा हो गए थे, अपने नन्हे सहपाठियों से बिछड़ गए थे। मेरी बेटी भी नेहू की सहेली हो गई थी और इंदु भाभी की दोस्ती हो गई थी मेरी पत्नी से। तब से मेरी पत्नी सुष्मिता भी उससे मिलने की उम्मीद छोड़ बैठी थी, लेकिन अब वह भी उत्साहित है कि इस यात्रा में इंदु से गले मिल सकेगी। वो कह रही थी, अब तो वह अधेड़ सी दिखने लगी होंगी। मैंने कहा, नहीं, ऐसा ज़रूरी तो नहीं। देखो, तुम भी अब पहले की तुलना में कितनी अच्छी दिखने लगी हो। फिर हम दोनों हंस पड़े। सुष्मिता थोड़ा शर्मा गई। बस चलती जा रही थी। पहाड़ ही पहाड़, खाइयाँ ही खाइयाँ, हर दृश्य गजब का दृश्य। पहाड़ पर ही घर बने हुए हैं जो दूर से देखने पर ऐसे लग रहे हैं जैसे किसी दीवार पर पेंटिंग बना दी गई हो। सुष्मिता ने फिर बात छेड़ दी।
भगवान लड़वो दे, बिछड़वो न दे। मैंने पूछा मतलब? वो बोली, यही कि इंदु भले ही पति से लड़ती रहती, बिछड़ती तो नहीं। ये भी कोई जीवन है बिना पति के? वो रामचरितमानस की चौपाई है ना? जिय बिनु देह नदी बिनु बारी, तैसे ही नाथ पुरुष बिन नारी। सुष्मिता ने अपनी बात सही ढंग से पेश की थी, पर गलती कपिल की ज़्यादा थी। मैंने कहा, नहीं थी। आप तो कपिल भैया के बचपन के दोस्त हो। आप तो जानते हो कि वो कैसे हैं। चरित्र कैसा है उनका रहन सहन शिष्टाचार के हवाले से आप ही उनकी तारीफ़ करते हो। सुष्मिता लगातार कहती जा रही थी। सो तो है, मैंने बात को समेटने के हिसाब से कहा। वही तो वो कहती रही। हद है, क्या कपिल भैया अपने घर को केवल इसलिए छोड़ देते कि ये सब भाभी को पसंद नहीं था? पर बात केवल घर की नहीं थी। एक महिला खास तौर से स्त्री के अस्तित्व की थी, पत्नी के आत्मसम्मान की थी, मैंने कहा। इतना रिजिड होकर पति पत्नी का रिश्ता नहीं चलता पति महोदय। तो इसमें मैं कहाँ बीच में आ गया? बताऊँगी बताऊँगी, उसने आँखें घुमाकर लगभग व्यंग विनोद किया। मैं मुस्कुरा कर रह गया। हल्की सी नींद आई तो मैंने बातचीत के मोड़ को धीमा कर दिया। बस में खिड़की के पास बैठने के बहुत फ़ायदे हैं। विंडो साइड अब एक बिज़नेस पॉइंट बन गया है। भोपाल वाला फ्लैट बुक करते समय बहुत मन था कि गार्डन फेसिंग वाला लें, मगर वो दो लाख रुपए ज़्यादा का था। कपिल ने लिया है वो। अब कपिल की तो बचत बहुत है ना, वो तो कुछ भी खरीद सकता है, ना बच्चों की फ़ीस देना, ना पत्नी के खर्चे। वैसे इंदु भाभी अगर होती भी तो क्या खर्चा बढ़ता? वे ज़्यादा साज श्रृंगार में तो डूबती नहीं थी। हाथ कसा हुआ था, पर कपिल ज़्यादा इकोनॉमिक है। कई बार दोनों के बीच झड़प इसलिए भी हो जाती थी। याद आ गया, हम दोनों के परिवार का खजुराहो का टूर। मजाल की वे बिना उपयोगी सामान को खरीदने के लिए एक रुपया भी खर्च कर दें। अब जब भी हम लोग सालाना सैर पर जाते हैं तो इंदु भाभी की याद आ ही जाती है। कैसे उन्होंने हमारे बच्चों को संभाला था। एक ममता भरा हृदय था उनका। चलो, अब दो दिन बाद उनसे मुलाकात हो ही जाएगी। पर कैसे? मैंने सुष्मिता की ओर देखा तो वो समझ गई कि साहब के दिमाग में इंदु भाभी ही चल रही हैं। मालूम है आपको इंदु ने क्या कसम खाई थी? सुष्मिता ने पूछा। नहीं, मुझे नहीं मालूम, मैंने जवाब दिया।
उसने कहा था मुझे एक बार कि अगर अलग रहने की स्थिति बनी तो मैं अलग तो हो जाऊँगी, लेकिन उसे तलाक नहीं दूँगी और यही मेरा प्रतिकार होगा। ऐसा? मैंने अचरज से पूछा। हाँ ये जिद, यह दंभ क्या स्त्रियोचित था? क्या बच्चों के प्रति कोई जवाबदारी नहीं बनती थी? सुष्मिता बोली। बच्चों को वो संग इसलिए ले गई थी, उसने बच्चों को पिता की कमी नहीं महसूस होने दी। देखो ना, दोनों बच्चों को उसने लाइन पर खड़ा कर दिया। पढ़ाई की और क्या चाहिए? मैंने कहा। ये क्या सही एस्टेब्लिशमेंट हुआ? बिना बाप के बच्चों ने कैसे कैसे कदम कदम पर परेशानी का सामना किया होगा? सुष्मिता कहती जा रही थी। मैंने कहा तो वो क्या करती? रोज़ाना की जिल्लत से तो ये अलगाव भला? बस रुक गई थी। यह पालमपुर था। यहाँ की खूबसूरती फ़िल्मों में देखी सी लगी। तीनों तरफ़ पहाड़, बीच में नदी। सुष्मिता ने कहा कि एक फ़ोटो यहाँ होना चाहिए। जल्दी से हमने अपने मोबाइल के कैमरे से सेल्फी तस्वीरें ली और पर्यटन का प्रमाण सहेज लिया। और फिर शुरू हो गया सफ़र। बाजू में बैठी सवारियों की बातचीत की टोन हमारा ध्यान खींच रही थी। मैंने एक पुरुष से पूछा, कांगड़ा में कोई ब्राह्मण परिवार रहता है क्या? सुष्मिता हंस रही थी। उसके चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे मुझे प्यार से बेवकूफ़ कहते समय होते हैं और मुझे अपनी बेवकूफ़ी पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी। दरअसल मैं मानता हूँ कि कभी कभी तुक्का भी तीर का काम कर जाता है। छोटी दुनिया वाली कहावत पर भरोसा होता है। कौन जाने कि इंदु भाभी की लिंक मिल जाए? सुष्मिता ने पूछा, आप क्यों इतने उतावले हैं? वैसे सुष्मिता का सवाल जायज़ था। फिर भी मैंने जवाब दिया, यार हम लोग पंद्रह साल तक उनसे पारिवारिक रूप से हर हफ़्ते मिलते रहे। कई बार की दावतें हमें याद हैं। हँसी मज़ाक की महफिलें हमारी याददाश्त में दस्तक देती रहती हैं। तुम भूल रहे हो कि हम चार दोस्तों की आपसी घनिष्ठता भाइयों जैसी रही आई। जब सब लोग मुझे अलाल कहते हुए चिढ़ाते थे तो इंदु भाभी मेरी तरफ़ होकर कहती थी कि अजय भैया अलाल नहीं हैं। वह सोचते अच्छा है और तुम्हारे लिए भी वह कितना चाहती थी, याद करो। सोचो, इतना घनिष्ठ कोई हमारे बीच से गुम जाए तो क्या होगा? वह कम से कम याद तो आएगा ही, और इस वक्त ज़्यादा याद आएगा जब हम उसके आसपास ही हों। मिलने का मन है। इसलिए ठीक बात है, लेकिन उसे इतनी सी बात पर कि कपिल भैया परिवारजनों से क्यों मिलते हैं, पर पूरे शहर, पूरे दोस्तों को लात मारकर नहीं भागना चाहिए था। सुष्मिता ने फिर तर्क दिया। बात यह नहीं थी कि कपिल परिजनों से मिलता था। दरअसल भाभी का दावा था कि कपिल को उसने पड़ोस में रहने वाली एक विवाहित स्त्री के साथ प्रेमालाप करते देखा था। मैंने फुसफुसा कर कहा, पुरुष मन है, थोड़ा सा नज़रअंदाज करना चाहिए, सुष्मिता ने हल्का सा मुँह बनाकर कहा। तुम्हारे विचार ठीक हैं, लेकिन मोहतरमा आपको बता दें कि इंदु भाभी ने पूरा मौका दिया था, दस सालों तक। सुना है कि एक बार तो कपिल ने इंदु भाभी को मारते पीटते हुए कह दिया था कि मैं वो रिश्ता नहीं ख़त्म करने वाला, चाहो तुम मुझे छोड़कर चली जाओ। मैंने कहा हाँ ये तो गलत है, पर मुझे यकीन नहीं होता कि कपिल भैया ऐसे हैं या उन्होंने ऐसा व्यवहार किया होगा। सुना है कि उस रात दोनों में खूब मारपीट हुई थी। जब कपिल भैया सो गए थे तो वो मौका पाकर दोनों बच्चों को लेकर जो ट्रेन मिली उसी में बैठकर कांगड़ा की तरफ़ निकल गई थी। सुष्मिता को सब याद आ गया था। यह मुझे याद है कि कपिल पिछले बीस सालों से यहाँ की अदालत में पेशी के लिए आता है। बच्चों से मिलकर उनकी चुपके से आर्थिक मदद करके चला जाता है। वो अपनी बेटी के लिए बहुत संवेदनशील है। नाना करते हुए वह बच्चों की हर फरमाइश पूरी करता है। मेरी नज़र में कपिल एक संतुलित व्यक्तित्व वाला शख्स है। भावुक के लिए भावुक, कठोर के लिए कठोर, जैसे उसने गीता का अध्ययन कर लिया हो और उसका अनुशीलन कर रहा हो। हमारी बस अब कांगड़ा की तरफ़ बढ़ रही थी। वहाँ ब्रजेश्वरी देवी के दर्शन के लिए सारी सवारियों को बस कंडक्टर उचित निर्देश दे रहा था। एक निर्देश यह भी कि बस केवल तीन घंटे रुकेगी। मैंने सुष्मिता से कहा कि क्या करें, कोई सूरत ही नहीं है इंदु भाभी से मुलाकात की। सुष्मिता भी चिंतित हुई और बोली, मुश्किल ही है। मैंने कहा, कपिल से ही नंबर माँगता हूँ। मैंने तुरंत कपिल को फ़ोन लगाया। मुख्तसर में बात बताई और कहा, यार हम लोग वर्षों में यहाँ आए हैं, मन हो रहा है कि बच्चों और भाभी से दस मिनट को मिल लें, तो तुम इंदु भाभी या बच्चों का मोबाइल नंबर दे दो तो हम।
कपिल पहले तो ध्यान से सुनता रहा, फिर गुस्से में बोला कि जब मेरे ही उससे रिश्ते ख़त्म हो गए हैं तो तुम्हें क्या मतलब? मैं कुछ नहीं कह सका। अब कोई उम्मीद नहीं थी। सुष्मिता भी चौंकी, जैसे कह रही हो कि अजीब बात है, रिश्ते पति पत्नी के बिगड़े हैं, हम मित्रों के तो नहीं बिगड़े। मैं पहाड़ों की तरफ़ देखने लगा, जो उतने ही दुसाध्य थे जितने कि ऐसे रिश्ते। अब मैं पूरे अंचल में से इंदु भाभी के अस्तित्व को निकालकर बाहर कर रहा था और नाकाम हो रहा था।